नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। आरबीआई ने लगाई डेक्कन अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पर पाबंदी, कस्टमर निकाल सकेंगे केवल एक हजार रुपए। जी हां दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक ने कर्नाटक के डेक्कन अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पर कारोबार करने को लेकर प्रतिबंध लगा दिए हैं। इसके बाद बैंक अब कोई नया लोन जारी नहीं कर सकता और ना ही किसी तरह की कोई जमा यानी कि डिपॉजिट स्वीकार कर सकता है। आरबीआई ने इस बैंक की माली हालत सही नहीं होने की वजह से इन प्रतिबंधों का ऐलान किया है। आरबीआई ने कहा है कि बैंक पर पाबंदी का यह मतलब नहीं निकालना चाहिए कि उसका बैंक लाइसेंस रद्द किया जा रहा है। दोस्तों, बैंक की माली हालत इतनी खराब है कि आरबीआई ने उसके सभी सेविंग और करंट अकाउंट ग्राहकों को छह महीने में सिर्फ एक हजार रुपए निकालने की इजाजत दी है। हालाँकि आरबीआई ने ग्राहकों को छह महीने की रोक की अवधि के दौरान जमा के बदले ऋण चुकाने की सशर्त अनुमति दी है। आरबीआई के मुताबिक ग्राहक कर्ज का निपटारा अपनी जमा के आधार पर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मुजफ्फरनगर किसान पंचायत प्रियंका गांधी का निशाना, कहा हमारे प्रधानमंत्री भी अहंकारी राजा की तरह हो गए हैं। जी हां दोस्तों, केंद्र के कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसानों के साथ कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने एकजुटता दिखाते हुए सरकार पर निशाना साधा। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में आयोजित किसान पंचायत को संबोधित करते हुए प्रियंका ने कहा कि नब्बे दिनों से लाखों किसान दिल्ली के बाहर बैठे हुए हैं। उन्होंने केंद्र को आड़े हाथ लेते हुए आरोप लगाया कि किसानों को प्रताड़ित किया गया, उन्हें देशद्रोही कहा गया। प्रधानमंत्री ने किसानों का मजाक उड़ाया। प्रियंका गांधी ने कहा कि यहां मुजफ्फरनगर में आना मेरा कर्तव्य है। हर नेता को एहसास होना चाहिए कि जनता आकर एहसान करती है। नब्बे दिनों से लाखों किसान दिल्ली के बाहर बैठे हुए हैं। दो सौ पंद्रह किसान शहीद हुए हैं। बिजली और पानी की लाइनें काट दी गई है। राजधानी की सीमा को देश की सीमा बना दिया गया है। किसान को प्रताड़ित किया गया, जलील किया गया, किसानों को देशद्रोही कहा गया। प्रधानमंत्री ने संसद में उन्हें आंदोलनजीवी कहा। प्रधानमंत्री ने किसानों का मजाक उड़ाया है। साथ ही उन्होंने bjp सरकार पर पूंजीपतियों का साथ देने का आरोप भी लगाया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, महँगाई की मार, चौदह रुपए महँगा हुआ प्याज, अभी भी राहत की उम्मीद नहीं। जी हां दोस्तों, देश भर में जहां एक तरफ पेट्रोल और डीजल की कीमतों ने आम जन को परेशान करके रखा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ प्याज की कीमतें भी लगातार बढ़ती ही जा रही है। दो महीने पहले बीस रुपए किलो के आसपास बिकने वाला प्याज अब लगभग ढाई गुना महँगा हो गया है। डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स पर दिए गए प्राइस रिपोर्ट के मुताबिक उन्नीस फरवरी को प्याज पचास रुपए प्रति किलोग्राम के भाव पर बिक रहा था, जबकि एक महीने पहले ही उन्नीस जनवरी को प्याज छत्तीस रुपए प्रति किलोग्राम के भाव पर बिक रहा था। इस तरह दिल्ली के रिटेल मार्केट में महज एक महीने में प्याज के भाव में चौदह रुपए प्रति किलो तक की बढ़त हो गई है।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, टूलकिट केस में गिरफ्तार दिशा रवि के समर्थन में उतरी ग्रेटा थनबर्ग, ट्वीट कर कही बात। जी हां दोस्तों, टूलकिट केस मामले में गिरफ्तार क्लाइमेट एक्टिविस्ट दिशा रवि की पुलिस कस्टडी की मियाद शुक्रवार को खत्म होने के बाद दिल्ली पुलिस ने पटियाला हाउस कोर्ट में पेश किया। इसके बाद कोर्ट ने दिशा को तीन दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया। इस बीच पर्यावरण कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग दिशा रवि के समर्थन में आ गई। किसान आंदोलन के समर्थन में टूल किट शेयर कर घिरी ग्रेटा थनबर्ग ने ट्वीट कर मानवाधिकार का मुद्दा उठाया और कहा कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और शांतिपूर्ण प्रदर्शन सभी का मानवाधिकार है। यह किसी भी लोकतंत्र का मूल हिस्सा होना चाहिए। इसके साथ ही ग्रेटा थनबर्ग ने स्टैंड विद दिशा रवि का हैशटैग भी लगाया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, bjp नेता पामेला गोस्वामी 25 फरवरी तक पुलिस हिरासत में, अदालत का है आदेश। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में कोकीन के साथ पकड़ी गई bjp की युवा नेता पामेला गोस्वामी को अदालत ने 25 फरवरी तक पुलिस की हिरासत में भेज दिया है। उनके साथ ही दो और आरोपियों को भी पुलिस कस्टडी में भेजा गया है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, पामेला गोस्वामी शुक्रवार को न्यू अलीपुर में कार से जा रही थी। उनके साथ केंद्र सरकार की ओर से प्रदान किया गया सुरक्षा कर्मी भी मौजूद था। उसी दौरान पुलिस ने जांच के लिए उनकी कार को रोका। पुलिस का आरोप है कि पामेला के बैग में से 100 ग्राम कोकीन बरामद की गई। इसके बाद पुलिस ने कोकीन जब्त कर उसे गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने दावा किया है कि पामेला की अरेस्टिंग के बाद उनके दोस्त प्रोबीर कुमार डे को भी न्यू अलीपुर इलाके से गिरफ्तार कर लिया गया। इसके साथ ही एक अन्य आरोपी की गिरफ्तारी भी की गई है। पुलिस का कहना है कि पामेला से बरामद हुई कोकीन की कीमत लाखों रुपए में है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, पामेला गोस्वामी bjp युवा मोर्चे की पर्यवेक्षक और हुगली जिले की संगठन महासचिव है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, रेड फोर्ट हिंसा के आरोपी लखा सदाना का पुलिस को खुला चैलेंज, वीडियो जारी कर किया यह ऐलान। जी हां दोस्तों, गणतंत्र दिवस के मौके पर किसानों की ट्रैक्टर परेड के दौरान हुई हिंसा के मामले में दिल्ली पुलिस को गैंगस्टर से एक्टिविस्ट बने लखा सदाना की तलाश है। इस बीच लखा ने एक बार फिर भड़काऊ बयान जारी किया और पुलिस को खुलेआम चेतावनी देते हुए 23 फरवरी को प्रदर्शन करने का ऐलान किया है। दरअसल दोस्तों लखा सदाना ने फेसबुक पर एक वीडियो जारी किया है और 23 फरवरी को प्रदर्शन का ऐलान भी किया है। हालांकि फेसबुक ने इस वीडियो को हब हटा दिया है। वीडियो में सदाना ने कहा कि 23 फरवरी को बड़ी संख्या में लाखों की संख्या में लोग पहुंचने चाहिए। उस दिन लाखों की गिनती होनी चाहिए। आओ मेरे भाइयों, बड़ी संख्या में भटिंडा जिले महराज पिंड में आओ, उधर ही प्रदर्शन रखा गया है। आओ मेरे भाइयों, बड़ी संख्या में कोशिश करें ताकि पता लगे कि हम किसान आंदोलन के साथ हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बिटकॉइन ने बनाया नया रिकॉर्ड, पहली बार मार्केट कैप हुआ एक ट्रिलियन डॉलर के पार, फरवरी में अब तक 70 प्रतिशत का उछाल। जी हां दोस्तों, दुनिया का सबसे लोकप्रिय क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन ने शनिवार को एशियाई कारोबार में एक नई तेजी दर्ज की है। बिटकॉइन की कीमत छप्पन हजार छह डॉलर यानी कि इकतालीस लाख रुपए से ज्यादा पर पहुंच गई है। साथ ही इसका मार्केट के पहली बार एक ट्रिलियन डॉलर यानी कि एक लाख करोड़ डॉलर के पार पहुंच गया है। शुक्रवार को बिटकॉइन की कीमत आठ फीसदी की तेजी के साथ छप्पन हजार तीन सौ निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे डॉलर पर पहुंच गई थी। इस हफ्ते में चौदह फीसदी और इससे महीने में अब तक सत्तर फीसदी की उछाल इसमें आ गई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, देश में फिर से बढ़ रहे हैं इस महामारी के मामले। पिछले 24 घंटे में तेरह हजार से ज्यादा नए केस आए सामने। जी हां दोस्तों, देश में इस महामारी वैक्सीनेशन की बढ़ती दर के बीच एक बार फिर कुछ राज्यों में इस महामारी वायरस के मामले बढ़ने लगे हैं। इसे देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्यों को अलर्ट जारी कर दिया है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक केरल, महाराष्ट्र, पंजाब, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में इस महामारी वायरस के मामले अचानक बढ़ गए हैं। छत्तीसगढ़ में पिछले चौबीस घंटे में इस महामारी के दो सौ उनसठ नए मामले सामने आए। केरल और महाराष्ट्र में पिछले एक सप्ताह में इस महामारी के नए मामलों में बढ़ोतरी हुई है। ऐसे में केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को चेतावनी दी है कि वह इस मामले को हल्के में ना लें और सचेत और अलर्ट रहें। इसके बाद दोस्तों अब जान लेते हैं पूरी दुनिया और भारत में क्या है इस महामारी की ताज़ा स्थिति। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं पूरी दुनिया की। तो दोस्तों पूरी दुनिया में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा ग्यारह करोड़ सात लाख छियानवे हजार को पार कर गया है, जबकि दोस्तों इस महामारी से मरने वालों की संख्या चौबीस लाख तिरपन हजार के पार है। वहीं दोस्तों सबसे ज्यादा प्रभावित देशों की बात की जाए तो अमेरिका अव्वल है। अमेरिका में दो करोड़ अस्सी लाख से ज्यादा संक्रमित केस अब तक सामने आ चुके हैं। वहीं दोस्तों अमेरिका में मरने वालों की संख्या भी लगभग पांच लाख के करीब है। अमेरिका के बाद में India, Brazil, United Kingdom, Russia, France, Spain, Italy, Turkey ऐसे देश हैं जो कि इस महामारी से सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं। अब दोस्तों इसके बाद में बात कर लेते हैं भारत की क्या है स्थिति, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं क्या है भारत के हालात। तो दोस्तों भारत में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा एक करोड़ नौ लाख सतहत्तर हजार को पार कर गया है, जबकि दोस्तों मरने वालों की संख्या एक लाख छप्पन हजार के पार है। इस महामारी का सबसे ज्यादा प्रकोप महाराष्ट्र पर हुआ है। महाराष्ट्र में अब तक बीस लाख सत्यासी हजार से ज्यादा संक्रमित मरीज सामने आ चुके हैं। वहीं दोस्तों इसके बाद में केरला, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल आदि राज्यों का नाम आता है। ये सभी राज्य इस महामारी में सबसे ज्यादा संक्रमित हुए हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, उबर को ब्रिटिश सुप्रीम कोर्ट का बड़ा आदेश, ड्राइवरों को माने कंपनी कर्मचारी, दे मूलभूत सुविधाएं। जी हां दोस्तों, मोबाइल ऐप आधारित कैब सर्विस उबर को बड़ा झटका लगा है। वह ब्रिटेन की सुप्रीम कोर्ट में चल रहा मुकदमा हार गई है।
कोर्ट ने कंपनी को आदेश दिया है कि वह साथ में अटैच ड्राइवरों को कंपनी का कर्मचारी माने और उसी हिसाब से उन्हें सुविधाएँ प्रदान करें। ब्रिटेन के सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उबर कंपनी अपने ड्राइवरों को सेल्फ एम्प्लॉयड यानी कि स्वरोजगार की श्रेणी में नहीं रख सकती। कोर्ट ने आदेश दिया कि उबर कंपनी को अपने ड्राइवरों को न्यूनतम वेतन, बीमार रहने के दौरान वेतन भुगतान और छुट्टियों जैसी सुविधाएँ देनी होंगी। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, उबर और ड्राइवरों के एक समूह के बीच पिछले पांच साल से इस मुद्दे पर कानूनी लड़ाई चल रही थी। इससे पहले ब्रिटेन ने रोजगार न्यायाधिकरण, रोजगार अपीलीय न्यायाधिकरण और अपीलीय अदालत ने भी इस मामले में उबर के ड्राइवरों के पक्ष को सही ठहराया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, इंसानों में पहुंचा बर्ड फ्लू का वायरस, रूस में पोल्ट्री फार्म के सात लोग पाए गए संक्रमित। जी हां दोस्तों, रूस में इंसानों में बर्ड फ्लू के वायरस के ट्रांसमिशन का पहला मामला सामने आया है। रूस ने इस बात की पुष्टि कर दी है। H five N eight avian influenza यानी कि बर्ड फ्लू का वायरस इंसानों में पाया गया। रूस के रिसर्च सेंटर वेक्टर के वैज्ञानिकों ने शनिवार को जानकारी दी कि एक पोल्ट्री फार्म के साथ कर्मचारी बर्ड फ्लू से संक्रमित पाए गए हैं। दोस्तों, अन्ना पपोवा ने रशिया 24 ब्रॉडकास्टर को जानकारी दी कि दिसंबर के महीने में रूस के दक्षिण में पोल्ट्री में इस महामारी ने दस्तक दी थी। वहीं काम करने वाले सात लोग इस वायरस की चपेट में आए। अन्ना पपोवा ने कहा कि संक्रमित सभी लोग ठीक हैं, उन्हें बेहद हल्के लक्षण हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिशा रवि को नहीं मिली जमानत, जज ने दिल्ली पुलिस के अनुमानों पर उठाए सवाल। जी हां दोस्तों, टूल किट मामले में दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट में दिशा रवि की जमानत याचिका पर सुनवाई हुई। दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद अदालत ने दिशा रवि को फिलहाल जमानत नहीं दी और फैसला सुनाने के लिए 23 फरवरी का दिन मुकर्रर किया है। दोस्तों, अदालत में दोनों पक्षों की ओर से अपनी अपनी दलीलें पेश की गई और अदालत ने दिल्ली पुलिस से भी तीखे सवाल पूछे। दिल्ली पुलिस ने 22 वर्षीय दिशा की याचिका का विरोध करते हुए कहा कि टूल किट वास्तव में भारत और उसकी सेना को बदनाम करने के उद्देश्य से एक अन्य वेबसाइट का प्रवेश द्वार है। पुलिस ने दावा किया कि मामले में गिरफ्तार एकमात्र व्यक्ति दिशा रवि खालिस्तान समर्थन संगठन पीजेएफ से निकटता से जुड़े हैं। दोनों पक्षों को सुनने के बाद अदालत ने मंगलवार के लिए अपना आदेश सुरक्षित रख लिया। उससे पहले यह भी कहा कि अभियोजन पक्ष के कम से कम कुछ दावे अनुमान ही थे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पेरेंट्स एसोसिएशन की ऑनलाइन एग्जाम की मांग, दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को लिखी चिट्ठी। जी हां दोस्तों, दिल्ली में कई अभिभावकों ने सुझाव दिया है कि यदि क्लास ऑनलाइन ली जाती है तो एग्जाम भी ऑनलाइन ही होनी चाहिए। अभिभावकों के एक बड़े समूह ने दिल्ली के सीएम arvind kejriwal को पत्र लिखकर दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने वाले नौवीं और ग्यारहवीं क्लास के बच्चों के लिए ऑनलाइन एग्जाम करवाने की अपील की है। शिक्षा मंत्रालय चाहता है कि अगली कक्षा में प्रमोट करने से पहले नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा की परीक्षाएं आयोजित की जाए। परीक्षा ऑफलाइन माध्यम से आयोजित की जा सकती है। हालांकि दिल्ली सरकार के पास ऑनलाइन परीक्षा करने का भी प्रस्ताव है।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मौसम समाचार, वेदर अपडेट। जानिए अगले 24 घंटे और पिछले 24 घंटे के मौसम समाचार। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं बीते 24 घंटों की। तो दोस्तों बीते 24 घंटों के दौरान आंध्र प्रदेश के तमिलनाडु के आंतरिक हिस्सों, रायलसीमा और दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर भारी वर्षा भी रिकॉर्ड की गई है। वहीं दोस्तों लक्षद्वीप, केरल, दक्षिणी कोंकण, गोवा, तटीय कर्नाटक और तेलंगाना तथा मराठवाड़ा में भी कुछ स्थानों पर बादलों की गर्जना के साथ हल्की बौछारें गिरी है। वहीं दोस्तों दिल्ली, हरियाणा, पंजाब के कुछ हिस्सों में अचानक बेहद घना कोहरा देखने को मिला, जिसके चलते न्यूनतम तापमान में गिरावट आई है। वहीं दोस्तों आगामी 24 घंटे की बात की जाए तो अगले 24 घंटों के दौरान आंध्र प्रदेश, दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक और तमिलनाडु के कुछ भागों में हल्की से मध्यम वर्षा के साथ एक दो स्थानों पर भारी वर्षा होने की संभावना है। तटीय कर्नाटक, केरल, लक्षद्वीप और तेलंगाना के भी कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बौछारें अगले चौबीस घंटों के दौरान देखने को मिल सकती है। वहीं दोस्तों पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में घने से बेहद घना कोहरा कुछ स्थानों पर सुबह के समय छाया रह सकता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, सोना चांदी हुआ सस्ता, जानिए क्या है लेटेस्ट प्राइस। जी हां दोस्तों, सोने की कीमतों में गिरावट जारी है, चांदी के भाव में भी गिरावट हुई है। दिल्ली सराफा बाजार में सोना दो सौ उनचालीस रुपए टूटकर पैंतालीस हजार पांच सौ अड़सठ रुपए प्रति 10 ग्राम हो गया। वहीं दोस्तों चांदी की कीमत भी सात सौ तेईस रुपए लुढ़क कर सड़सठ हजार तीन सौ सत्तर रुपए प्रति किलोग्राम पर आ गई है। साथ ही दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बाजार की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना गिरावट के साथ सत्रह सौ चौहत्तर डॉलर प्रति औंस, जबकि चांदी छब्बीस पॉइंट चौरानवे डॉलर प्रति औंस पर रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, लगातार बारहवें दिन बढ़े पेट्रोल डीजल के दाम, आसमान छू रही है कीमतें। जी हां दोस्तों, महँगाई की मार से आम जनता बेहाल है। कच्चे तेल की बढ़ती कीमतों का बुरा असर उनकी जेब पर पड़ रहा है। पिछले 12 दिन से पेट्रोल डीजल की कीमतें लगातार बढ़ रही है, जिससे तेल के दाम आसमान छू रहे हैं। दोस्तों महँगाई की मार से जनता बेहाल है, लेकिन सरकार की तरफ से फिलहाल कोई राहत मिलती नहीं दिख रही है। पेट्रोल डीजल के टैक्स में कोई कमी केंद्र सरकार की ओर से नहीं की गई है। दोस्तों दिल्ली की बात की जाए तो दिल्ली में आज पेट्रोल उनचालीस पैसे महँगा होकर नब्बे रुपए अट्ठावन पैसे प्रति लीटर हो गया, जबकि दोस्तों मुंबई में यह पेट्रोल संतानवे रुपए प्रति लीटर पहुँच गया है, जो कि अब तक का एक उच्चतम स्तर है। वहीं दोस्तों डीजल की बात की जाए तो दिल्ली में एक लीटर डीजल की कीमत अस्सी रुपए संतानवे पैसे प्रति लीटर है। आज डीजल में सत्तावन पैसे की बढ़ोतरी की गई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चेन्नई मेट्रो का किराया 20 रुपए हुआ सस्ता, सीएम के पलानीस्वामी ने किया ऐलान। जी हां दोस्तों, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री पलानीस्वामी ने शनिवार को चेन्नई मेट्रो रेल में यात्रा के लिए अधिकतम किराए को 20 रुपए कम करने की घोषणा की है। इस घोषणा के बाद चेन्नई मेट्रो का अधिकतम किराया 70 रुपए से घटकर 50 रुपए रह जाएगा। दोस्तों चेन्नई मेट्रो का नया किराया 22 फरवरी से लागू होगा। चेन्नई मेट्रो की नई किराया दरों के मुताबिक यात्रियों को दो किलोमीटर की दूरी के लिए दस रुपए का भुगतान करना होगा। वहीं दो से पाँच किलोमीटर की दूरी के लिए बीस रुपए किराया होगा, जबकि पाँच से बारह किलोमीटर की दूरी की यात्रा के लिए तीस रुपए किराया देना होगा और इससे अधिक की दूरी के लिए पचास रुपए किराया देना होगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, इंडिया वर्सेस इंग्लैंड। इंग्लैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए हुआ टीम का ऐलान, सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन को मिला मौका। जी हां दोस्तों, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के लिए भारतीय टीम का ऐलान कर दिया है। इस सीरीज के लिए पहली बार टीम में सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन को मौका मिला है। साथ ही मिस्ट्री स्पिनर वरुण चक्रवर्ती की भी टीम में वापसी हुई है। दोस्तों आईपीएल 2020 में शानदार प्रदर्शन करने वाले मिस्ट्री स्पिनर वरुण चक्रवर्ती को इससे पहले पिछले साल ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में भी टीम इंडिया में शामिल किया गया था, लेकिन इंजरी के कारण वह ऑस्ट्रेलिया नहीं जा सके थे। वहीं मुंबई इंडियंस के लिए आईपीएल 2020 में शानदार प्रदर्शन करने वाले विकेटकीपर बल्लेबाज ईशान किशन और टॉप ऑर्डर बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव को पहली बार टीम इंडिया में जगह मिली है। दोस्तों आईपीएल 2020 में राजस्थान रॉयल्स को कई मौकों पर अकेले दम पर जीत दिलाने वाले ऑलराउंडर राहुल तेवतिया को भी इंग्लैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए भारतीय टीम में शामिल किया गया है। तेवतिया ने यूएई में खेले गए आईपीएल 2020 में 255 रन और 10 विकेट अपने नाम किए थे, लेकिन सबसे ज्यादा लाइमलाइट उन्हें तब मिली थी जब उन्होंने वेस्टइंडीज के तेज गेंदबाज शेल्टन कोटरेल की पांच गेंदों में पांच छक्के लगाए थे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, म्यांमार में बगावत करने वाली सेना पर अब ब्रिटेन और कनाडा हुए सख्त, नौ ऑफिसर्स पर लगाया बैन। जी हां दोस्तों, म्यांमार में तख्तापलट करने वाली सेना के खिलाफ अमेरिका के बाद ब्रिटेन और कनाडा ने भी कड़ा कदम उठा लिया है। दोनों देशों ने म्यांमार के सैन्य जर्नलों पर प्रतिबंध लगा दिए हैं। इससे पहले अमेरिका ने प्रतिबंध की कार्यवाही की थी। हालांकि ये बात अलग है कि दुनिया भर में हो रही आलोचना के बावजूद सैन्य शासन के रुख में कोई बदलाव नहीं आया है। सेना न तो सत्ता छोड़ रही है और न ही गिरफ्तार नेताओं को रिहा किया जा रहा है। दोस्तों म्यांमार के हालात पर क्वाड ग्रुप ने भी चिंता जाहिर करते हुए सेना से लोकतांत्रिक प्रक्रिया का सम्मान करने की अपील की है। इस ग्रुप में भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया शामिल है। जापान के विदेश मंत्री ने कहा कि हम सभी इस बात पर सहमत हुए हैं कि म्यांमार में लोकतंत्र की बहाली के लिए प्रयास किए जाएं। हम सेना की कार्रवाई का पुरजोर विरोध करते हैं। तो दोस्तों यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों अब बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, हिटलर कौन से देश का शासक था? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं कि हिटलर कौन से देश का नेता और शासक था तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में उस देश का नाम लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चले जाते हैं लक्की विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।